Hello friends, welcome back to Steadyker, मैं हूँ आपका दोस्त प्रभाकर आज हम डिसकस करेंगे समसामाईक बिश्यों पर 6 नवंबर 2021 से related most important current of years तो दोस्तो आप इस lecture को बहुत ही ध्यान से सुनिएगा important lecture है अगर आपको इसका पीडियेप चाहिए तो हमारे टेलीग्राम चैनल को जोईन के लिजेगा जिसका लिंक आपको description box में मिल जाएगा दोस्तो आप हमसे whatsapp के माद्ध हमसे विजोड सकते हैं हमारे whatsapp नमबर है 86021793 इसके अलाबा दूसर नमबर भी है 87705609 इसके end में यानि इस lecture के end में आपसे कुछ question पूछे जाएंगे तो उनके answer आपको comment box में जरूर देना है चलिए friends विना समाई का बाइड डिसकस करते हैं आज का पहला question तो आप ध्यान से सुनिएगा BCCI के द्वारा किसे भारतिये team का head coach nuked किया गया है answer इसका Rachel Dron यनि दोस्तो राहोल Dron kraut को BCCI के द्वारा भारतिये पुरुस cricket team का muk coach nuked किया गया है राहोल Dron की बात करें तो यह भारत के पूर्व कr Constitution हैं और दोस्तों इन्हें दा वॉल के नाम से भी जाना जाता था, तो अब इनके अनुभवों का फाइदा किसे मिलेगा भारतिय क्रिकेट टीम को, प्रुजेंट में भारतिय क्रिकेट टीम के head coach कौन है, रवी सास्त्री है, जो की T20 World Cup के बाद बदल जाएंगे और राहुल इन्हें भारत की under 19 टीम और इंडिया एके मुख कूच की रूप में काम किया है, दोस्तों बी सी सी आई का full form क्या होता है, तो आप ध्यान से सुनिएगा, इसका full form होता है Board of Control for Cricket in India, बी सी सी आई भारत में क्रिकेट को कंट्रोल करने वाली सबसे बड़ी संस्ता होती है, इ अगर हम प्रजेंट में इसके प्रेसिडेंट चेर्मेन की बात करें, तो इसके चेर्मेन है सौरब गांगोली, और सौरब गांगोली भी भारत के पूर्व क्रिकेटर रह चुके हैं, दोस्तों बरतमान में सचेव कौन है, तो जय साय है, इसका headquarter कहां है दोस्तों, तो मुं जागरुकता दिवस यानि World tsunami awareness day किस दिन मनाया जाता है, तो आंसर होगा इसका 5 नवंबर को, तो दोस्तों हर साल विस्स सुनामी जागरुकता दिवस 5 नवंबर को मनाया जाता है, इस दिवस को मनाने का जो मुख उद्देश है, वो है सुनामी के बारे में जागरुकता का पर चार परसार करना, दोस्तों पहला सुनामी जागरुकता दिवस मनाया गया था 5 नवंबर 2016 को, अब बात करते हैं सुनामी के बारे में, तो दोस्तों सुनामी को शमजने की कोसिस करना है कि आखिर ये सुनामी है क्या है, तो जब धर्ती हिलती है तो भूकम पाता है, और चब यही भूकम समुदर में आता है, तो ऐसे इस्तिती को हम सुनामी कहते हैं, दोस्तों समुदर में उठा हुआ तूफान ही सुनामी कहलाता है, तो ये हैं important point सुनामी के बारे में, अगर हम बात करें सुनामी की, तो यह एक जापानी भासा का सब्द है, जिसका अर्थ होत हैं उसी को हम सुनामी कहते हैं, दोस्तों याद रखिएगा कि जो जापान है वहाँ पर बहुत अधिक सुनामी आती है, और भारत के तटिये छेत्रों में भी सुनामी का खत्रा बना रहता है, और दोस्तों सबसे अधिक जो खत्रा है भारत के दच्छनी, पूर्वी और का अनावरण किया है, तो उनका नाम है आदी गुरु संकराचार, यानि आदी गुरु संकराचार की प्रतिमा का अनावरण किया गया है, किसके द्वारा प्रधानमंती नरेंद्र मोदी जी के द्वारा, दोस्तों प्रधानमंती नरेंद्र मोदी 5 नवंबर 2021 को केदार नात धाम जो की उत्राखंड में है तो वहाँ पर उन्होंने प्रसिद्ध गुरु आदी संकराचारी की प्रतिमा का अनावरण किया है अगर हम इस प्रतिमा की बाद करें तो यह 35 तन बजनी है और दोस्तो इसका काम यानि इसको बनाने का काम 2019 से सुरू किया गया था उत्राखंड में साल 2013 में बाढ़ा आई थी जिसके कारण जो आदी गुरु की प्रतिमा थी वो नश्ट हो गई थी जिससे अब फिर से बनाया गया है दोस्तो आदी गुरु संकराचार की मूर्ती समाधी इस्तल पर 12 फिट उची है और 35 तन बजनी है और इसका निर्माड कहा हुआ है इस मूर्ती का तो इसका निर्माड हुआ है करनाटक के मैशूर में तो दोस्तो ये थी कुछ important point याद रखना है कि जो केदारनाध धाम है ये किस state में है उत्राखंड में है और यहीं की यात्रा पर गए थे कौन प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी जी दोस्तो आदी गुरु संकर उन्होंने आद्वैत वेदान्त और ठोस आधार प्रधान किया है यानि जो आद्वैत वेदान्त है उसको एक ठोस आधार प्रधान किया है इन्होंने भारत बर्स में चार कोनों में चार मठों की स्थापना की जो अभी तक बहुत प्रसिद्ध और पवित्र माने जाते हैं और जिन पर आसीन सन्यासी जो होते हैं वो संक्राचार कहलाते हैं यानि जो चार मठ हैं उन मठों में जो सन्यासी रहते हैं उन्हें संक्राचार कहा जाता है दोस्तों वो चार इस्थान कौन-कौन से हैं जहां पर आदि संक्राचार ने मठों की स्थाबना की थी तो पहला है जोतिस पीट बदरिका स्रम और दूसरा है स्रंगेरी पीट, तीसरा है द्वारिका सारदा पीट और चौथा है पुरी गोवरधन पीट, तो दोस्तों ये चार पीट हैं या चार मठ हैं जिनकी स्थापना आदी संक्राचार के द्वारा की गई थी, अगला कोशन है, इंपोर्टेंट कोशन है, स्वेटिजा लेंड में भारत का राजदूत किसे न्यूक्त किया गया है, तो उनका नाम है संजे भटाचार, दोस्तों संजे भटाचार को 3 नौमबर 2021 को स्वेटिजा लेंड में भारत का राजदूत न्यूक्त किया गया है, दोस दोस्तो संजय भट्टाचार 1987 वैच के IFS ओफिशर हैं। दोस्तो याद रखना है कि सुटिजा लेंड जो है वो यूरोप महादीव का एक देश है और उसकी रालधानी बर्न है। क्या है दोस्तो बर्न? जो बर्न है वो सुटिजा लेंड की रालधानी है। अंगला कुशिन है हाल ही में उत्तर प्रदेश के आयूध्या में दीपोत्सव कारक्रम में कितने दीप जलाकर के एकविश्य record बनाये गये है। आंसर है इसका 12,00,000 धिए। इसमें राम की पैड़ी पर 9 लाख और आयोध्या के बाकी हिस्सों में 3 लाख दीपक जलाए गए थे। इसके अलाबा दोस्तों जो राम जन्मे भूमी परिशद है वहाँ पर 59,000 दिये जलाए गए थे। दोस्तों 12 लाख दीए जलाने का यह अब तक का गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड है। तो याद रखना है कि आयोध्या में कितने लाख दीए जलाए गए हैं 12 लाख दीए जलाए गए हैं। नेक्स्ट कुश्चन है इंपॉर्टेंट कुश्चन है वेस्ट इंडीज के किस खिलाडी ने T20 वर्ल्ड कप के बाद इंटरनेशनल क्रिकेट से रेटायरमेंट लेने यानि सन्यास लेने की घोशना की है। आंसर इसका डोएन ब्राबो तो दोस्तो अब डोएन ब्राबो वेस्ट इंडीज की टीम के लिए खिलती नजर नहीं आएंगी क्योंकि उन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट से रेटायरमेंट की घोशना कर दी है। दोस्तो अभी हाली में UAE में T20 वर्ल्ड कप चल रहा है जिसमें वेस्ट इंडीज को सिलंका के साथ हार मिली जिसके बाद इन्होंने यानि डोएन ब्राबो ने अंतराश्टिक क्रिकेट से रेटायरमेंट का एलान कर दिया। दोस्तो ब्राबो ने वेस्ट इंडीज के लिए 90 T20 मैचों में 78 विकेट लिये हैं और 1000 से ज़्यादा रन बनाये हैं। साल 2004 में अपने इंटरनेशनल केरियर की शुरुबाद करने वाले ब्राबो ने 293 मैच खिले हैं। तो दोस्तो ये थी कुछ important point ड्राबो के बारे में। अगर हम बात करें एस्टोनिया की तो इसके कुछ पडोसी देश हैं नारवे और इसके अलावा रसिया का भी कुछ पार्ट एस्टोनिया से लगता है। दोस्तो अगर हम एस्टोनिया के बारे में कुछ और point डिसकस करते हैं तो आप ध्यान से सुनियेगा। केबल यहां की जो जनसंग क्या है वो है 1.4 करोड और इतनी जनसंग के बाद यूरोपिय संग का सबसे कम आवादी बाला सदस से कौन है एस्टोनिया। एस्टोनिया 12 सितंबर 1921 से लीग ओफ नैसन 17 सितंबर 1919 से सयुक्त राष्ट संग और 1 माई 2004 के बाद यूरोपिय संग और 29 माज 2004 के बाद नाटो का सदस है। यानि जो एस्टोनिया है वो नाटो का भी सदस है, यूरोपिय संग का भी सदस है, सयुक्त राष्ट संग का भी सदस है और इसके अलाबा लीग ओफ नैसन का भी सदस है। दोस्तो इसके अलाबा जो एस्टोनिया है, एस्टोनिया ने कोईटो प्रोटोकॉल पर भी हस्ताक्षर किये हैं, तो याद रखिएगा एस्टोनिया यूरोप महादीप का एक देशे जिसकी राजधानी यानि कैपिटल है तालिन, दोस्तो नेक्स्ट कोशन है, इंपोर्टें मिल सके, दोस्तो कोशन है, राष्टिय आयरुवेद दिवस यानि नैसनल आयरुवेदा डे 2021 में कम मनाया गया, आंसर है इसका 2 नवंबर को, दोस्तो राष्टिय आयरुवेद दिवस यानि नैसनल आयरुवेदा डे 2021 में 2 नवंबर को मनाया गया, आयरुवेद दिवस हर सा धन्मंत्री जैन्ति beginning 20th सके दिन मना जाता है जिस धिन धन्तेड़ेश का तिवार होता है उसी दिन ही यह दिवस मनाए बदल जाएगी तो इस बार दो नवंबर को National Ayurveda Day मनाए गया है और दोस्तो ये जो राष्टिय Ayurveda दिवस है ये किसकी याद में मनाया जाता है तो भगवान धनमंत्री की याद में मनाया जाता है जिन्हें Ayurveda और आरोग का देवता मना जाता है दोस्तो इस दिन को मनाने की शुरुवात हुई थी 2016 से यानि National Ayurveda Day कब से मनाया जा रहा है 2016 से तो दोस्तो ये थे आज के कुछ important current affairs अब हम कल के current affairs का भी revision कर लेते हैं यानि पिछले current affairs का revision कर लेते हैं तो पहला question है पंजाब के पूर्व मुख्मंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंग ने कांग्रेस पार्टी से स्तीपा दे करके अपनी किस पार्टी का ऐलान किया है तो उस पार्टी का नाम है पंजाब लोग कांग्रेस पार्टी अंगला question है किस देश ने 5-6-11 साल के बच्चों के लिए फाइजर टीके की मंजूरी दी है तो उस देश का नाम है अमेरिका next question है भारत और विस सुवैंक ने किस राज में स्वास्त प्रणालियों को मजबूत करने के लिए एक समझोता किया है तो answer इसका मिजूरम दोस्तो रक्षा खरीद परिशद ने मेके निडिया के तहट कितने करोड रुपए के हत्यारों और सेन उपकरणों की खरीद को मंजूरी प्रणाल किया है answer इसका 7,965 करोड हाली में किस कंपनी के द्वारा चीन में अपनी शिवाएं बंद कर दी गई है तो याहू कंपनी के द्वारा चीन में अपनी शिवाएं बंद कर दी है next question है सिंदू नदी डॉल्फिन की जनगरना का काम किस सरकार के द्वारा सुरू करने की घोशना की गई है answer इसका पंजाब सरकार चलिए friends अब हम वो question डिसकस करते हैं जिनके answer आपको comment box में देना है तो पहला question है राष्टी आयरवेड दिवस कम मनाया गया दूसरा question है एस्टोनिया की रालधानी क्या है तीसरा question है स्वेडिया लेन की रालधानी क्या है और चौथा question है केदार नाध्धाम किस state में है इन सभी प्रस्नों के answer आप comment box में जरूर दीजेगा हमें इंतजार रहेगा आपके answer का दोस्तो आप studyaker को cover up for follow जरूर कर लें वहाँ पर आपको most important audio lecture मिल जाएंगी इसके अलाबा आपको मेरा modern Indian history का audio course मिल जाएगा बहुत ही कम कीमत पर दोस्तो आप राजा गुपता को unacademy for follow कर ली जगा वहाँ पर आपको उनकी special classes live classes मिल जाएंगी और इसके अलाबा अगर आप राजा गुपता के मादेम से कोई भी course पर change करना चाहते हैं उसके लिए एक referral code यूज़ करिएगा राजा नमबर वन क्या है referral code दोस्तो राजा नमबर वन जैसे आप यह referral code यूज़ करेंगे आपको उस course में छूट मिल जाएगी चलिए friends मिलते है next lecture में जैहिंद बंदेमात्रम आप इस lecture को like करिएगा और दोस्तों को share करना बिलकुल नहीं बूलीगा मिलते हैं next lecture में जैहिंद